बापरे बिले राखी हाई गाईज वेलकम टू माई चैनल तो आज आपको मेरे चैनल पे एक मत्तब बहुत ही अलग टाइप का यूनिक वीडियो देखने को मिलेगा जो की देख सकते हैं आप लोग यहां पर वार चल रहा है चिंटू और बिल्ली है उसके बीच में मतलब यहां पर बेसिकली एक चीज के लिए लड़ाई चल रही है दोनों में तो वह चीज क्या है मैं आपको बता देती हूं एक पैरट मर के पड़ा हुआ था तो उसको बिल्ली उठा के खाने के लिए लेके गई और उसको चिंटू ने देख लिया और चिंटू को चाहिए था कि मुझे भी खाना है लेकिन बिल्ली उसको नहीं दे रही थी तो बस इस चीज के लिए दोनों में लड़ाई हो रही है एक दूसरे पर इतना ज्यादा गुसा है दोनों कि आप लोग देख सकते हो अभी चिंटू को वह भी अट ने सोचा कि थोड़ा अलग टाइप का व्लॉग डाल के देखते हैं हमेशा तो आप देखते ही हो लाइफ स्टाइल वगरा ब्यूटी वगरा का वीडियो तो आज मैंने सोचा कि थोड़ा यह भी आप लोको दिखा देते हैं तो यहां इंजॉई करो आप लुग कि यहां पे क्या वाना कि बिल्ली रन्कूद के ऊपर चले गई थी ऊपर मतलब बाउन्डरी के ऊपर चड़ गए थी थो चिन्टू उसको नीचे से तuencia का चली गई एंसी म्हीं दूनरा था लेकिन उसको नहीं कि अद्धा है तब ही वह आएगी नीचे फिर इम दोरों का ल झाल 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 अब यहां पर आप लोग बिल्ली का आँख देखों लिटरली उसके आँखों से पता चल रहा हूं कितने गुस्से में है वो इस तरीके से घूर रही थी ना चिंटू को कि एकदम खा ही जाईए उसको एन उसने काट भी दिया थोड़ा सा चिंटू को और चिंटू किया है वो थोड़ा सा मनद डर पोक है वो थोड़ा सा डर रहा था और छोटा भी है अभी उतना बड़ा भी नहीं है बिल्ली उससे बड़ी है तो बिल्ली उसको अटे आने के लिए चला गया था लेकिन यहां पर दिखाती हो आपको अभी कैसे अटैक करगी और आई हो पको पसंद आ रहा होगा वीडियो अगर पसंद आ रहा होगा तो प्लीज एक लाइक जरूर कर देना वीडियो देखते हो ध्यान नहीं रहता है लेकिन अभी पॉस करके प्ल झाल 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 कोई किसी से जीत नहीं पाया तो बस यही तक का था दोनों का लड़ाई जगड़ा दोनों अपने अपने रस्ते भी जा रहे हैं चिंटू अभी भी थोड़ा सा डर रहा है बिल्ली से बट फिर बात में दोनों अपने अपने रस्ते चले गए किसी को किसी से मतलब नहीं था औ और मुझे लगा कि मैं थोड़ा ये शूट करके आपको दिखा दूँ तो आप लेको शाद अच्छा लएगा तो I hope you enjoy watching this video. If yes, then please subscribe किये बिना मत जाना.